हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज मैं एक बहुत ही हेल्दी thepla की recipe शेयर कर रही हूँ, लेकिन ये बिल्कुल अलग तरह की thepla है और मैं आपको यहाँ मोड़ के भी दिखा रही हूँ ये कितनी सॉफ्ट बनी है। आप इसे अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, चाय के साथ नाश्ते में भी ले सकते हैं और इसे ब्रेकफास्ट के रूप में भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए हम इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें डेढ़ कप बाजरा का आटा लेना होगा। अब इसमें हम पाँच बड़ी चम्मच सोया का आटा या फिर अगर आपके पास सोया का आटा नहीं है तो पाँच चम्मच गेहूँ का आटा डाल देंगे और उसे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप सभी को ये मेरी recipe पसंद आएगी तो प्लीज़ सपोर्ट करना। अब यहाँ पे हम स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे, स्वाद के अनुसार ही मिर्ची का पाउडर डालेंगे, एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, दो छोटी चम्मच हम यहाँ पे सफ़ेद तिल डालेंगे, एक छोटी चम्मच अजवाइन और एक छोटी चम्मच जीरा का पाउडर डालेंगे। अब इन सभी मसालों को हम एक बार फिर से आटा में अच्छे से मिला लेंगे। थेपले को और अधिक हेल्दी बनाने के लिए इसमें मैंने एक कप बारीक कटी हुई methi के पत्ते डाले हैं। अभी विंटर का मौसम आ रहा है और चारों तरफ खूब सारी methi मिल रही है, तो इसे ज़रूर डाल के बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो हमने methi के पत्तों को डाल के आटा में इसे अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसे दही से गूंदेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बूंद भी पानी नहीं यूज किया, इसे हमें दही से भी आटा गूंदना है। अब बस ध्यान देना है कि दही जो है वो हमारी ताज़ी होनी चाहिए। टोटल जो यहाँ पे है पाँच से सात चम्मच के करीब आपकी दही लग जाएगी। बस ध्यान ये भी देना है कि आपको आटा को बिल्कुल सॉफ्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा हार्ड ही रखना है, जिससे कि ये पाँच दस मिनट रेस्ट करने के बाद यह आटा खुद ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो अगर आप पहले से ही सॉफ्ट कर दोगे तो आपको फिर पराठे या फिर आप इसे thepla बोलो, आपको बनाने में दिक्कत होगी। तो इस तरह से हमारा आटा जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है। हम छोटे-छोटे साइज के बॉल तैयार कर लेंगे। अब इन बॉल्स को हम गेहूं के आटा से डस्ट करेंगे और फिर हम जिस तरह से पराठा बेलते हैं उसी उतनी ही मोटी हम इसकी भी एक रोटी बना लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे थोड़ा सा ही मोटा बेला है। अब हम एक कटोरी लेंगे या भी कोई छोटा सा प्लेट लेंगे और उसे कट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो है ये thepla बिल्कुल एक साइज का बन जाएगा और सुंदर सा लगेगा। इसके ऊपर हम थोड़ा सा सफ़ेद तिल छिड़क देंगे और बिल्कुल हल्का सा बेलन चला देंगे, जिससे कि तिल इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाए। इसी तरह से हम सभी इकट्ठा कर लेंगे। ये देखिए कितना खूबसूरत ये हमारा thepla बन के तैयार हो रहा है। हम इसे दोनों तरफ से पहले सेक लेंगे और दोनों तरफ से सेकने के बाद इसमें हम हल्का सा घी लगा लेंगे या फिर आप कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप खाते हो आप उसे लगा सकते हो। तो इस तरह से हमारा हेल्दी वाला सुपर हेल्दी टेस्टी हमारा ये methi और bajra ka thepla बन के तैयार हो जाएगा। आप इसे दही के साथ अपने मनपसंद की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं।
ये सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर बन के तैयार हो जाता है। आप इसे अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं, ब्रेकफास्ट में बना के एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे शाम में चाय के साथ भी बना सकते हैं। तो अगर पसंद आया हो तो सपोर्ट करना।